हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो है NIOS के टेंथ क्लास के स्टूडेंट के लिए और NIOS के ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट के लिए। सबसे पहले मैं यहाँ पर बात करूँगी NIOS twelfth class के स्टूडेंट के लिए, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट काफ़ी परेशान हैं, उनके बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं, बहुत सारे मैसेज कॉल आ रहे हैं। तो उन सभी के डाउट्स के ऊपर मैं आज वीडियो में आपको क्लियर करने वाली हूँ और ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। फिर उसके बाद में हम बात करेंगे NIOS के ट्वेल्थ टेंथ क्लास के स्टूडेंट के बारे में और टेंथ क्लास के जो भी बच्चों के डाउट्स आ रहे हैं वो डाउट्स भी मैं इसी वीडियो में क्लियर करने वाली हूँ। तो चलिए हम बात कर लेते हैं NIOS twelfth class के स्टूडेंट के डाउट्स के ऊपर। जैसे कि आप सभी स्टूडेंट जानते हैं कि अभी 20 जून तक आपका जो एग्ज़ाम है उनको पोस्टपोन कर दिया गया है। तो बच्चों के डाउट आ गए, मैम एक महीने हमें और वेट करना होगा, यानी कि एक महीने हम इसी तरीके से टेंशन में रहेंगे कि भाई हमारे एग्ज़ाम होंगे या फिर हमें प्रमोट किया जाएगा। तो बच्चों का ये सवाल कहीं ना कहीं बहुत सही भी है, मैं इसका आपको जवाब दूंगी। दूसरा बच्चों का सवाल ये है कि हम हर दिन देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं हमें ये न्यूज़ जो मिल रही हैं, बहुत सारी फेक न्यूज़ मिल रही हैं कि कभी कोई बोलता है प्रमोट हो गए, कभी कोई बोलता है प्रमोट हो गए, होता कुछ नहीं है, हम परेशान हो जाते हैं। तो आप प्लीज़ बता दीजिए, ऑफिशियल वेबसाइट का हमें लिंक दे दीजिए, हमें ये बता दीजिए हमें कहाँ जाके Information चेक करनी है, ठीक है। ये आपका काफ़ी बड़ा डाउट है। दूसरे बच्चे ये बोल रहे हैं कि मैम अगर एग्ज़ाम हुए तो हम कैसे प्रिपरेशन करेंगे, क्या करेंगे, प्लीज़ आप हमें थोड़ा सा गाइड करिए। फिर बच्चों का डाउट ये आ रहा है कि मैम आप बताइए कि कितने परसेंटेज चांस आपको लग रहे हैं कि हमें प्रमोट कर दिया जाएगा या फिर हमारे एग्ज़ाम हो जाएंगे। तो अब आपको मैं वन बाय वन बता देती हूँ। सबसे पहले आपका डाउट जो है वो ये है कि मैम क्या हमें 20 जून तक वेट करना होगा। तो देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको 20 जून तक वेट करना होगा। आप देख सकते हैं कि सीबीएसई, मैंने आपको बताया भी है कि NIOS सीबीएसई के फैसले पर डिपेंड है। जैसे कि अभी आपने देखा सीबीएसई ने टेंथ वाले बच्चों को प्रमोट किया तो NIOS ने भी अपने टेंथ वाले बच्चों को प्रमोट कर दिया। और ये न्यूज़ आने से पहले मैंने छः दिन पहले आपको बता भी दिया था कि टेंथ वाले बच्चों को प्रमोट करेंगे और ट्वेल्थ वाले बच्चों का अभी फैसला ये आगे करेंगे, तब तक ये बच्चों को प्रमोट नहीं करेंगे या एग्ज़ाम के बारे में नहीं बोलेंगे जब तक कि सीबीएसई का फैसला नहीं आ जाता। तो हम सभी बच्चों को पता है कि सीबीएसई का फैसला कब आने वाला है, एक जून को। तो हो सकता है कि एक जून को जैसे ही सीबीएसई का फैसला आएगा उससे पाँच से दस दिन के अंदर अंदर ये NIOS भी अनाउंस कर देगा कि आपको प्रमोट किया जाएगा या आपके एग्ज़ाम कराए जाएंगे। लेकिन अभी इस टाइम पे क्या हो रहा है कि इनकी मीटिंग चल रही है, सीबीएसई पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है इस टाइम पे कि भाई क्या करा जाए। कुछ टीचर बोल रहे हैं एग्ज़ाम कराइए, कुछ टीचर बोल रहे हैं नहीं एग्ज़ाम मत कराइए, ठीक है। कोर्ट में भी केस जा चुका है, तो जो भी फैसला निकल कर आएगा, ठीक है, वो उस टॉपिक पे वीडियो आपको इस चैनल पे मिल जाएगी। मैं आपको क्लियरली बताऊंगी कि आपको प्रमोट कर दिया गया है या फिर आपको एग्ज़ाम होंगे। और अगर आपके एग्ज़ाम भी होते हैं यानी कि ऑनलाइन टेस्ट की अगर वो बात भी करते हैं तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी। मैं आपके यहाँ पर प्रिपरेशन कराऊंगी कि ऑनलाइन टेस्ट के लिए आपको कैसे तैयारी करनी है। और अगर आपके एग्ज़ाम भी होने लगे तभी मैं आपको बताऊंगी कैसे आपको पढ़ाई करनी है। अभी थोड़ा मैंने वीडियो इसलिए नहीं बनवाई है टीचर्स से क्योंकि अभी कहीं ना कहीं बच्चे बहुत परेशान हैं, इस टाइम पे बच्चे पढ़ाई की वीडियो नहीं देखेंगे, ठीक है। तो हम टीचर्स को बुलाएं, पेमेंट करें, उससे अच्छा है कि अभी पहले फैसला आने का वेट कर लेते हैं।
जो भी होगा आपको बिल्कुल सही तरीके से यहाँ पर गाइड किया जाएगा। देखिए दूसरा बच्चे जो हैं ट्वेल्थ क्लास के अभी इस टाइम पे इस चीज़ को लेकर परेशान है कि मैम हमें बहुत सारी फेक न्यूज़ देखने को मिलती हैं जहाँ पर कि हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो इसके लिए मैं आपको एक बात बताती हूँ, आप एक बार फ्रेंड्स कमेंट देखिए ये वाली। एक बच्चे ने मुझे बोला है कि काश आप मेरी दीदी होते। देखिए जब बच्चे इस तरीके से मुझे इतना वो कर रहे हैं कि दीदी मान रहे हैं, तो आप मेरे बहन भाई की तरह ही हो, ठीक है। आप बिल्कुल परेशान मत हो। मेरी पूरी कोशिश रहती है कि मैं आपको करेक्ट Information शॉर्ट टाइम में बता दूं, लेकिन आप थोड़ी सी मिस्टेक कर जाते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते और आ, कर भी लिया चैनल को सब्सक्राइब तो मेन जो होता है बेल आइकन को प्रेस नहीं करते, क्योंकि जब भी मैं न्यू वीडियो बनाऊंगी तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक तभी जाएगी जब आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करेंगे। तो देखिए अब मैं इसमें आपको एक ही सॉल्यूशन बताऊँगी कि आप क्या करें। आ, मैंने ट्वीट, आप ट्विटर का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पर मैंने NIOS को फॉलो किया हुआ है, आप NIOS को फॉलो कर लीजिए, ठीक है। CBSE को मैंने फॉलो किया हुआ है, आप CBSE को फॉलो कर लीजिए। साथ ही साथ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। यहाँ पर आपको एकदम ऑथेंटिक और करेक्ट Information मिलेगी। NIOS अपने ट्विटर अकाउंट पे आपको Information बता देगा, जो भी अगर अपडेट वाली कोई भी बात आएगी या एग्जाम वाली आएगी, डेट शीट आएगी, वहाँ पर सबसे पहले वो पोस्ट कर देंगे। बहुत सारे बच्चों के मेरे पास कॉल एंड मैसेज आए और बच्चे बोल रहे थे कि मैम आपकी बात तो बिल्कुल ही सच हो गई, आपने कहा था टेंथ वाले बच्चों को प्रमोट करेंगे और ट्वेल्थ का फैसला आगे जाएगा, सेम हुआ। तो प्लीज़ आप ही कंफर्म करके बताइए कि हमारे जो है पास होने के कितने परसेंट चांस है, यानी कि हमें प्रमोट होने के बिना एग्जाम के पास होने के कितने परसेंट चांसेस है और हमारे एग्जाम होने के कितने परसेंट चांसेस है। तो यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल करेक्ट बता रही हूँ, मुझे अभी भी उम्मीद है कि 80 परसेंट आपको प्रमोट यानी कि पास किया जाएगा। 20 परसेंट चांसेस हैं वहीं आपके एग्जाम होने के, गवर्नमेंट जो भी फैसला लेगी, एचआरडी मिनिस्टर जो भी फैसला लेंगे आ, देखा जाएगा। बट हमें हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि हम एग्ज़ाम कैंसिल, इस बार हमारे एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएं। तो आपसे एक मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करिए, ठीक है। और एक काम आप ज़रूर कर लें, काफ़ी लास्ट में क्या होता है बच्चे बाद में पछताते हैं, ठीक है, उनको Information नहीं मिल पाती, करेक्ट Information, और परेशान होते हैं। आराम से स्टडी करिए, पाँच से दस मिनट के लिए टाइम निकालो अपने ट्वीट करने के लिए, उसके बाद का टाइम आपको बस स्टडी करनी है या अपने घर में अपनों को देखिए, अपनों का ध्यान रखिए, ठीक है। और आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ठीक है। इससे क्या होगा कि जब भी करेक्ट Information आएगी तो मैं वीडियो बना दूंगी, मुश्किल से जैसे ही कोई अपडेट आएगा उसके पाँच से दस मिनट के अंदर आपको वीडियो मिल जाएगी। तो इतना फास्ट आपको जब Information मिल रही है, करेक्ट Information मिल रही है, तो आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आप बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए। और बाकी अगर कोई आपका डाउट वैसा रह जाता है, कोई भी किसी तरीके का डाउट स्टडी से रिलेटेड, कमेंट्स में पूछ लीजिए, ठीक है। तो ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए सिर्फ इतना ही इस वीडियो में। अब आप वीडियो को यहीं रोकें और आप अपना स्टडी कर सकते हैं, आप अपना ध्यान रखिए। तो फ्रेंड्स अब हम बात कर लेते हैं हमारे टेंथ क्लास वाले स्टूडेंट के लिए। जैसे कि आप सभी स्टूडेंट प्रमोट कर दिए गए हैं, बच्चों के वहीं बहुत सारे डाउट्स हैं, उनमें से काफ़ी डाउट्स जो है वो मैं क्लियर कर चुकी हूँ, उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई है, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा और साथ ही साथ आप स्टूडेंट को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा। लेकिन उससे भी अलग बच्चों के आप डाउट आ रहे हैं उनके ऊपर मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ। सबसे पहले जो मैं वीडियो में बता चुकी हूँ वो डाउट मैं यहाँ नहीं क्लियर करूँगी, आप उसके लिए प्लीज़ वीडियो देख लीजिए। देखिए टेंथ क्लास के बच्चों के डाउट हैं कि मैम हमारे असाइनमेंट हमने जमा कर दिए थे, हमें मार्क्स नहीं मिले। तो इसके लिए आप जाइए अपने स्टडी सेंटर पे, अगर आपने स्टडी सेंटर पे जमा किए हैं तो, और अगर आपने रीजनल सेंटर पे जमा किए तो आप रीजनल सेंटर पे जाइए, उनसे पूछिए आपको मार्क्स क्यों नहीं मिले। है कि मैम हमारे असाइनमेंट तो जमा हो गए, हमें मार्क्स भी अच्छे मिल गए, लेकिन हमारी एग्ज़ाम फीस पे नहीं हो पाई। तो ऐसे में क्या होगा कि आपके पास सिर्फ एक ऑप्शन बचता है, सिर्फ और सिर्फ एक ऑप्शन बचता है, आप जाइए अपने रीजनल सेंटर पे, स्टडी सेंटर नहीं रीजनल सेंटर जो कि आपके आई कार्ड के बैक साइड लिखा हुआ है, वहाँ पर जाके अगर आप उनसे रिक्वेस्ट करते हैं, अगर वो मान लेते हैं, आप उनको प्रॉब्लम बता दीजिएगा भाई कोरोना की वजह से इस टाइम पे प्रॉब्लम चल रही है, मैं पैसे अफोर्ड नहीं कर पाया, आप जाके उनकी प्रॉब्लम, अपनी प्रॉब्लम बताइए, अगर कुछ हो सकता है तो वहीं हो सकता है, अदरवाइज कोई चांस नहीं है, ठीक है। आप एक बार जाके ऑफलाइन अगर वो एक्सेप्ट कर लेते हैं तो है कि मैम हमारे जो हैं हमने एग्ज़ाम फ़ीस पे कर दी लेकिन हमने हमारे असाइनमेंट जमा नहीं किए, ठीक है। तो ऐसे में आपके पास क्या चांस बचता है कि आप एक तो सबसे पहले अपने स्टडी सेंटर पर कॉन्टैक्ट करिए, अगर स्टडी सेंटर वाले साफ मना कर देते हैं तो आपको क्या करना है, अपने रीजनल सेंटर पे जाना है। रीजनल सेंटर वाले अगर बोलते हैं कि ठीक है आप लेट फीस पे कर दो एंड then हम आपको अपने आपके असाइनमेंट ले लेते हैं, ठीक है, तो फिर आप अपनी लेट फीस पंद्रह सौ रुपये पर सब्जेक्ट लेट फीस पे करिए एंड then उसके बाद में अपने असाइनमेंट जमा कर दीजिए। इससे अलग इसका कोई सॉल्यूशन नहीं होगा। आपने NIOS को एग्ज़ाम फीस भी नहीं की है जून जून की, और ना ही आपने उनको टीएमए सबमिट किए हैं, तो ऐसे में कोई चांस नहीं है। आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बचता है कि आप अक्टूबर के लिए अपने असाइनमेंट जमा कर दीजिएगा और अक्टूबर के लिए ही अपनी एग्ज़ाम फीस पे कर दीजिएगा, जून में आपका कोई चांस नहीं है। इतना ही, अगर और भी आपके डाउट रह गए तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप अपने डाउट पूछ लीजिए, नेक्स्ट वीडियो में उसको इंक्लूड कर लूँगी। लेकिन आप स्टूडेंट, जैसे कि काफ़ी स्टूडेंट की एग्ज़ाम फ़ीस नहीं पे हो पाई, उनके टीएमए जमा नहीं हो पाए, ये इसलिए हुआ क्योंकि उनको जानकारी नहीं थी, ठीक है, उनको नहीं पता था कहाँ कैसे जमा करना होता है, इसमें बच्चों की गलती नहीं है। बस आपको क्या करना है कि आपके रिजल्ट तक आने तक आपको हो सकता है कि दूसरी अदर प्रॉब्लम को फेस ना करना पड़े, इसके लिए फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अगर आपने ये कर रखा है तो हर Information की जानकारी आप तक पहुंचती रहेगी, मैं आपको हर Information बताऊंगी। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिए। Thank you for watching.